प्राइब कर दोस्तों यह जो इन्यन था यह स्टार्ट नहीं हो रहा था तो मैं आज आपको बताऊंगा कि इन्यन कोई सभी इन्यन हो अगर स्टार्ट नहों तो उसे कैसे चेक करें और क्या क्या चेक करना होता है तो सबसे पहले तो हम क्या चेक करेंगे कि इन्यन जब भी भी स्टार्ट नहों तो हम क्या करेंगे कि तंकी से तेल डालेंगे तो फिल्टर देखेंगे फिल्टर में अगर तेल आ रहा है तो फिल्टर से बाद इसकी जो बैंजो नली होती है उसके देखेंगे तेल की सप्लाई आ रही है कि नहीं उसके बाद अगर तेल की सप्लाई उसमें आ रही है तो ठीक अगर नहीं आ रही तो फिर हम उस कमी को सही क इसके बाद हम क्या करेंगी कि पंप में जैसे नली लगाने के बाद इसका एर अगरा सारा निकाल के इसके बाद पंप में सप्लाई चेक करेंगे तो सप्लाई में अगर सही है मालो अब तेल की सप्लाई बिल्कुल परफेक्ट है तो हम क्या करेंगे कि इसके बाद नोजल खो तो आप समझ लेना या तो रिंगे खराब है या तो है तो एड में कोई दिक्कत है या तो टैपेट जो है सेट करना पड़ेगा तो यह आपको चीजें चेक करनी होती है अगर जब भी इंजन स्टार्ट नहों आप यह जो चीजें मैंने अभी बताई अगर आप चेक करोगे तो एक कमी आपको मिल जाएगी जिससे इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा था तो चलिए देखते हैं इस इंजन में हमने क्या खराब था और इसको हम कैसे साहिका सकते हैं तो यह इंजन जो बहुत पुराना रखा था तो इसकी जो नली थी नली जाम हो गई थी जिससे इंजन म होगी मैं आपको अभी इसी दिखाता हूं और दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और नोटिफिकेशन को बैल को आल कर दीजे जिससे की मैं जब भी वीडियो डालूं तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और दोस हुआ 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 कि इस्टार्ट नहीं अबेड़ पर तो तेले आचे करेंगे अबस्टार्ट कोई देए के बाद इसके बाद यहां पंप तक तो तेल आ रहा है जब भी हो तो पहले ऐसा ही चेक किया जाता है जैसे पहले तो फिल्टर में फिल्टर से नली में पंप जो पंप में जो नली लगती है वहां तेल चेक किया जाता है इसके बाद आप पंप को घुमा के चेक करें तो जिससे पता चले की पंप में तेह लादा है